आज इस लेक्चर में हम कंप्लीट कर रहे हैं जेंथोमोनास मालविसिएरम बैक्टीरिया का disease cycle which is going to cause angular leaf spot disease of the cotton. हमने लास्ट टू लेक्चर्स में कवर किया है पॉजिटिव एजेंट के बारे में और किस तरीके से वो डिजीज़ को कॉज करता है और उसके क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं। आज हम पढ़ेंगे उसके साइकिल के बारे में। तो डिजीज़ साइकिल कैसे स्टार्ट होता है? ये प्राइमरी इन्फेक्शन मुख्य रूप से होता है सीड के अंदर ही, जो प्रेजेंट बैक्टीरिया है वो ही इस इन्फेक्शन को कॉज करते हैं। और जैसे ही हम इसे सोइंग करते हैं, इसकी जैसे ही हम इसे बोते हैं मिट्टी के अंदर इस बीज को, तो यह शीघ्रता से मल्टीप्लाई करने लगता है। और इसकी जो सीडलिंग है, सीडलिंग क्या होते हैं? सीडलिंग जैसे ही कोई सीड जर्मिनेट करता है तो उसका जो यंग बेबी प्लांट है उसे हम कहते हैं सीडलिंग, ये उसको इन्फेक्ट कर देता है। भूमि में जो पड़ी हुई कपास की बॉल है, अगर वो इन्फेक्टेड है इस बैक्टीरिया से या लीव्स हैं या ब्रांचेस, तो ये सारे भी डिजीज़ का प्रसार करते हैं या डिसेमिनेशन कर सकते हैं। इसके अलावा एयर, वाटर और उन अनेक फिजिकल और बायोलॉजिकल फैक्टर्स हैं जिनके कारण इस पर्टिकुलर डिजीज़ का प्रसार होता है, जिसे हम कहते हैं black arm disease of the cotton और angular leaf spot disease of the cotton. इसके कंट्रोल के लिए हम क्या कर सकते हैं कि सीड्स की सोइंग से पहले हम concentrated H two S O four का सोल्यूशन लें, सल्फ्यूरिक एसिड का, और उसमें 10 से 15 मिनट के लिए उनको डुबो कर रख दें। इन सीड्स को लें और concentrated H two S O four में रख दें, फिर बाद में उसे स्वच्छ जल से धोकर यूज़ कर सकते हैं। या इन्फेक्टेड सीड्स में से बैक्टीरिया को किलिंग करने के लिए हम स्ट्रेप्टोसाइक्लिन एंटीबायोटिक का घोल भी यूज़ कर सकते हैं, हम उसमें उसे डुबो कर रख सकते हैं। फील्ड में हम कुछ फंजीसाइड्स जिसमें 1% बोर्डो मिक्सर का यूज़ कर सकते हैं हम, 2 से 3 किलोग्राम पर लीटर में C U C L two, Agromycin and seven point five gram per litre etcetera. इन सारी चीज़ों का हम छिड़काव कर सकते हैं, जिसको हम एक सप्ताह के अंदर अगर करते रहते हैं तो हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। कॉटन की कुछ स्पेशल वैरायटीज़ हम यहाँ यूज़ कर सकते हैं जो कुछ रोग रोधी किस्में हैं। For example B J R, B J R ninety two, H G nine, P fourteen and type one twenty eight. अगर हम इनको भी यूज़ करते हैं तब भी हम इस डिजीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्लास में we will understand about the another disease related to the bacteria.